दोस्तों, Motherson sumi के demerger से जुड़े हुए पाँच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उनका हम आंसर करेंगे। डेट को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन है, उसके बारे में बात करेंगे। जो demerger हुआ है वहाँ क्या रेशियो है, किस हिसाब से यहाँ पर शेयर मिलेंगे, उसके बारे में बात करेंगे। डीमर्ज एंटिटी है उसकी लिस्टिंग के बारे में हम बात करेंगे। जो दो कंपनियाँ डीमर्ज हुई है, क्या बिजनेस करती है, कितना प्रॉफिट करती है, कितना नहीं करती है, सबके बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको हम बताएँगे कि यहाँ हो क्या रहा है। स्टॉक प्राइस तो 13 जनवरी को दो सौ पैंतीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और 14 जनवरी को अचानक से एक सौ पचासी रुपए के आसपास आ गया, मतलब फोर्टी नाइन फिफ्टी रुपीज स्टॉक नीचे हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर घबराना नहीं है, यहाँ पर अचानक से कोई स्टॉक पचास परसेंट गिरा नहीं है, यहाँ पर demerger हुआ है, ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब फोर्टीन्थ को Motherson sumi का, ठीक है, फोर्टीन्थ को Motherson sumi का अलग-अलग डिवीजन होते हैं, तो एक डिवीजन है उनका वायरिंग हार्नेस का, और वो भी इंडिया का वायरिंग हार्नेस का बिजनेस है। वो बिजनेस MSWIL के नाम से है, ठीक है। वो बिजनेस अलग हो गया है और वो उसकी अलग ट्रेडिंग शुरू होगी, उसके बारे में बाद में बताऊँगा, ठीक है। तो अभी जो भी कंपनी जो भी ट्रेड कर रही है वो Motherson sumi without wiring, India के वायरिंग हार्नेस के बिजनेस के अलावा कर रही है। अब फ्यूचर में और कंफ्यूज नहीं होना है, फ्यूचर में जो Motherson sumi है उसका नाम भी हो जाएगा आ, मद, संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल। यहाँ जो लिखा हुआ है SAMIL, शैमिल, संवर्धना मदरसन, आप कुछ भी बोल सकते हैं क्या नाम है, तो इस हिसाब से रहेगा। तो फ्यूचर में आपको SAMIL करके कंपनी है, आपको लिस्टेड कंपनी दिखाई देगी। वो सेम मदरसन ही है, लेकिन Motherson sumi का जो वायरिंग, इंडिया का वायरिंग हार्नेस है उसके अलावा है, बस और कुछ नहीं है वहाँ पर, और कहीं पर भी कंफ्यूज नहीं होना है और पैनिक नहीं होना है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो पैनिक नहीं होना है। अब दूसरी चीज, अब demerger की बात मैंने कर दी, तो यहाँ पर demerger हुआ है तो रेशियो क्या रहेगा? तो रेशियो है बहुत सिंपल, वन is to one का रेशियो। मतलब आपके पास अगर Motherson sumi का एक शेयर था, ठीक है, ऑलरेडी है, सोच लीजिए तेरह तारीख को आपने खरीदा है, ऑलरेडी है आपके पास, तो आपको एक शेयर, ये जो नई एंटिटी है Motherson sumi wiring MSWIL, उसका एक शेयर आपको मिलेगा। उसकी लिस्टिंग सेपरेट होगी, बाद में होगी, अभी एनएसई बीएसई में देखने जाएँगे आपको वो शेयर नहीं देखने को मिलेगा, तो वो आपको आ, बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो हो सकता है पैनिक में बहुत इन्वेस्टर ने शायद 235 का 180, 85, 190 पहुँच गया तो बेच दिया हो, तो पैनिक में नहीं बेचना है, मतलब आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लीजिए, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको वो शेयर मिलेगा अगर आपके पास तेरह तारीख, मतलब तेरह जनवरी या उससे पहले मदरसन का शेयर था, तो कहीं नुकसान नहीं हुआ है, आपको एक अलग शेयर मिलेगा MSWIL का, ठीक है ना, तो वो आपको ध्यान में रखना है।
अब डेट्स के बारे में बता दूं, फोर्टीन्थ को जो शेयर जो Motherson sumi के नाम से आपको ट्रेड करता हुआ मिले, मिल रहा है वो भी अगले कुछ दिनों में SAMIL के नाम से मिलेगा, तो वो आपको ध्यान में रखना है। स्टॉक 185 के पास है, पैनिक नहीं करना है, demerger इसका हुआ हुआ है। तो यहां पर डेट को लेकर कंफ्यूजन, अगर आपने फोर्टीन्थ जनवरी को खरीदा है तो आप कहां पर खरीद रहे हैं, तो आप SAMIL को खरीद रहे हैं या Motherson sumi को खरीद रहे हैं, आप इंडिया का वायरिंग बिजनेस है उसको नहीं खरीद रहे हैं। तेरह तारीख या उससे पहले समझ लीजिए कोई भी रैंडम डेट, समझ लीजिए आपने दो साल से होल्ड किया हुआ है Motherson sumi, समझ लीजिए आपने 2021 में भी किया हुआ है Motherson sumi, आपको वो शेयर मिलेगा, मतलब जो भी है M, M S, M S W I L का जो शेयर है। लेकिन फोर्टीन्थ जनवरी या उसके बाद खरीद रहे हैं तो आप SAMIL या Motherson sumi जो है वहां पर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो यहां पर कंफ्यूज नहीं हो रहा है, बहुत प्रश्न आ रहे हैं, बहुत क्वेश्चन ये कंफ्यूजन को लेकर आ रहे हैं। अब demerger जो है उसकी लिस्टिंग क्या, अब, अब क्या है, क्योंकि देखिए MSWIL करके एनएसई बीएसई में आपको कोई स्टॉक या फिर ऐसा कुछ मिलेगा नहीं, तो इसकी भी लिस्टिंग होगी और एक्सपेक्टेड है इसकी लिस्टिंग मार्च 2022 में हो, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये जो कंपनी है इसकी भी लिस्टिंग जो है नेसेसरी जो रेगुलेटरी अप्रूवल्स है उसके आसपास उसके बाद होगी, तो वो एक ध्यान में रखना है। तो अब समझ लीजिए आपने तेरह जनवरी या उससे पहले स्टॉक खरीदा हुआ है, आपके समझ लीजिए आपके डीमैट में दो साल तीन साल से भी पड़ा हुआ है, आपको M S D, W I L का स्टॉक मिलेगा। समझ लीजिए आपके पास, अ, january थर्टीन को Motherson sumi के पचास शेयर थे, तो आपको पचास share M S W I L के मिल जाएंगे। बहुत सिंपल है। अब यहां पर मुझे लगता है कहीं पर भी आपको, अ, कंफ्यूजन नहीं होगा। अब कुछ brokerages ने अलग-अलग रिपोर्ट निकाली है, जैसे मैं आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की रिपोर्ट पढ़ रहा था तो उन्होंने इसकी फेयर वैल्यू सेवेंटी की दी हुई है। अब देखिए, अब ये मार्केट के ऊपर है, मार्केट सबसे सुप्रीम है, मार्केट के सब brokerages से सुप्रीम है, ये, ये मैं मानता हूं। तो मार्केट क्या, वो जो, जब भी इसकी लिस्टिंग होगी वो वैल्यू करेगा, वो मार्केट के ऊपर है। जैसे आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने इसकी, इसकी भी जो फेयर वैल्यू टू हंड्रेड निकाली थी, स्टॉक अभी वन एटी फाइव में ट्रेड कर रहा है। तो ऐसा कोई सही गलत नहीं होता है, क्योंकि सब कुछ एट the end कौन सुप्रीम है, वो मार्केट सुप्रीम है। तो अभी वन एटी फाइव में ट्रेड कर रहा है Motherson sumi या SAMIL जो है, रिजल्टेंट जो कंपनी है वो, और इसका सेवेंटी है। तो देखते हैं सिक्सटी, सेवेंटी, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी फाइव, fifty five, देखते हैं क्या मार्केट उसको फिर क्या प्राइस देता है, वो हमको देखना है। लेकिन एक आपको भी एक अंदाजा आ रहा होगा कि देखिए वन एटी फाइव, वन नाइंटी में ये ट्रेड कर रहा है, नई एंटिटी भी कुछ पचास साठ में ट्रेड करेगी तो दो सौ चालीस पचास का ही भाव हो रहा है। तो खैर वो ये सब चीजें, तो इसलिए वहां पर चिंता नहीं होना, तो आपको फिर ध्यान में रखना। अब बिजनेस के बारे में जल्दी से आपको मैं बता दूं, Motherson sumi जो है वो SAMIL के नाम से रहेगी फ्यूचर में, और उसका जो बिजनेस है पॉलीमर एंड मॉड्यूल्स का है, वहां से अड़तालीस परसेंट सबसे ज्यादा बिजनेस आता है। वायरिंग हार्नेस का थर्टी परसेंट, अभी आपने वायरिंग हार्नेस भी सुना था तो वहां कंफ्यूज नहीं होना, इंडिया के बाहर का वायरिंग हार्नेस अभी भी Motherson sumi में है, ठीक है ना।
विजन सिस्टम से 18 परसेंट का बिजनेस आता हुआ है। Motherson sumi का अगर ये छह महीने मतलब जो अप्रैल से सितंबर का रिजल्ट देखेंगे 30,823 करोड़ का रेवेन्यू था। अगर आप एबिटा मार्जिन देखेंगे तो लगभग आठ परसेंट का है और टोटल प्रॉफिट आप देखेंगे 455 करोड़ का है, डेढ़ परसेंट का है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है। बाकी डेट है कंपनी का 8,794 करोड़ का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो SAMIL जो नई नई जो एंटिटी है उसके बारे में ये इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं। जो दूसरी जो एंटिटी है MSWIL जो भारत का जो वायरिंग हार्नेस बिजनेस है उसका अब एनुअलाइज्ड ये 301 करोड़ है एक्चुअली, बट एनुअलाइज्ड हमने कर दिया तो 602 करोड़ एनुअलाइज्ड और 44 परसेंट का आरओसी। पिछले साल का आरओसी 41 परसेंट जो मुझे लगता है बहुत ही स्ट्रांग है। यही जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी 70 का भाव बोल रहे हैं, जो भी होगा वो तो बाद में पता चलेगा, मार्केट तय करेगा उसको 55 देना है, 60, 65, 70 क्या देना है वो मार्केट के ऊपर है, ठीक है ना। अच्छा, दूसरा इसका जो बिजनेस है छह महीने का 2514। आप देखिए Motherson sumi का एक चीज आप समझ पा रहे हैं कि ये ऑलमोस्ट वन टेंथ हो गया है, ठीक है ना। देखिए Motherson sumi थर्टी थाउजेंड करोड़ का ये छह महीने का रेवेन्यू है और इसका रेवेन्यू लगभग 2514, मतलब आठ परसेंट नौ परसेंट ही है, तो ये बहुत छोटी कंपनी रहेगी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। 2514, लेकिन इसके मार्जिन स्ट्रांग है 12 परसेंट के, पैट मार्जिन सात परसेंट है। जो Motherson sumi जो SMIL है उसका कितना हमने देखा था one one point five percent, one point five percent देखा था, तो इसके 175 करोड़ के हैं। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है। आरओसी 41 परसेंट, तो ये मुझे लगता है ये एक स्ट्रांग ग्रोथ वाली कंपनी है। खैर टाइम ही बताएगा कौन कितना ग्रो करता है, बट ये उनके फाइनेंशियल्स है। अभी फिलहाल आप देखेंगे 2514 का ऑपरेशंस है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है, पैट जो है 175 करोड़ के हैं और एबिटा है 301 करोड़ के, जो हमने देखा ना एनुअलाइज 602 करोड़, तो यही इसी की बात हो रही थी। तो मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी, आपको आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हुए होंगे। ये पांचवा क्वेश्चंस Motherson sumi जो है SAMIL और MSWIL का बिजनेस को लेकर, तो पांच क्वेश्चंस पांच आंसर्स, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you आपके टाइम के लिए। Thank you.